हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? तो आज valentine day के मौके पर मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ सैया के पकोड़े। तो ये है बहुत ही ज़बरदस्त और टेस्टी स्नैक और ब्रेकफास्ट की रेसिपी है। आसान है इसको बनाना, आप बना सकते हैं इसको, आप आज ही बनाइएगा या कभी भी बनाइए। तो हमारे पकोड़े चलिए बनाते हैं, बहुत ही मज़ेदार बने हैं। यहाँ पे देखिए ये सेवइयाँ हैं 300 ग्राम, और यहाँ पे जो चीज़ें हैं, एक शिमला मिर्च बड़ी सी हमने यूज़ की है, एक गाजर, एक बड़ी प्याज, दो टमाटर, थोड़ी सी हरी धनिया हमने इसमें चॉप करके ली है, थोड़े से कड़ी पत्ता के पत्ते और थोड़े से पुदीने के पत्ते हैं। तो इसके अंदर के इंग्रेडिएंट्स सभी बहुत ही हेल्दी हैं। तो चलिए बनाते हैं इस रेसिपी को। तो सबसे पहले मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन यानी कि घंटी का आइकन जो आप देख रहे हैं उसको टैप ज़रूर करें। मैं आपके लिए लाता हूँ डिलीशियस होममेड रेसिपीज़। तो यहाँ पे देखिए ये जो सिवैयाँ है 300 ग्राम, तो इसी का हमने थोड़ा वेरिएशन बनाया है। सही सिवैयाँ के सैया पकौड़े बनाए हैं हमने। तो ये हमने रखे शिमला मिर्च को हमने बारीक चॉप कर कर इसमें ऐड करना है और यहाँ पे हम सभी चीज़ें ऐड करते जाएंगे। ये है बारीक चॉप हुई प्याज। दोस्तों यहाँ पे आपको सिवैयाँ को जैसे है वैसे ही यूज़ करना है, इसको उबाल कर नहीं लेना है। अगर आप उबालेंगे उसको तो वो आटे के गोले जैसे बन जाएंगे, उसका टेस्ट बिल्कुल ही चला जाएगा। और यहाँ पे हमने ग्रेटेड कद्दूकस किया हुआ गाजर ऐड किया है और इसी तरह से हम बाकी चीज़ें ऐड करते जाएंगे और टमाटर को अब हम इसमें ऐड करेंगे। तो जैसे मैंने आपको बताया, आपको सिवैयाँ को जैसे है वैसे ही यूज़ करना है ताकि उसका क्रिस्पीनेस और जो उसका टेस्ट है वो डायरेक्टली उसमें आ जाए। तो कुछ लोग उसको उबाल कर लेते हैं या तो कुछ उसको पीस कर लेते हैं, तो ऐसा बिल्कुल ही मत करिएगा। ये है ही सिवैयाँ के पकौड़े। और अभी हमने लाल मिर्च पाउडर डाला है हाफ टी हाफ टेबल स्पून, और अभी हम डालेंगे नमक स्वादानुसार। इसमें और दो तीन चीज़ें लगी हैं जो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। तो लाल मिर्च पाउडर हाफ टेबल स्पून के बाद नमक स्वादानुसार है। और ये जो देख रहे हैं आप, ये धनिया का पाउडर है, जो कोरिएंडर सीड्स पाउडर है, जो दरदरा पिसा हुआ, ये हमको तकरीबन पौना टेबल स्पून लगा है। और अब उस ठीक उसी तरीके से ये काली मिर्च का पाउडर है। तो ये जो हमने इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं इसको बहुत ही चटपटा और हम टेस्टी बनाया है हमने। एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर के बाद और आधा टीस्पून गरम मसाले का पाउडर, और हल्दी हमने यूज़ की है तकरीबन हाफ टी स्पून। तो ज़रूर ध्यान में रखिएगा, एक टीस्पून काली मिर्च पाउडर के बाद हमने डाला है हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, और थोड़ा कलर के के लिए हमने हाफ टी स्पून टर्मरिक पाउडर यानी कि हल्दी पाउडर यूज़ किया है। और अभी हम हरा धनिया जो बारीक चॉप करके रखा है, साथ ही साथ जो कड़ी पत्ता और पुदीना भी है पत्ते, तो वो भी सभी तीनों चीज़ों को हमने चॉप करके इसमें ऐड किया है। तो ये हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स हो जाएंगे, कंप्लीट हो चुका है अभी। अब हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। दोस्तों ये ध्यान में रखिएगा, यहाँ पे हरा धनिया यानी कि कोतमीर के साथ साथ पुदीने के पत्ते और कड़ी पत्ता भी हमने थोड़े से यूज़ किए हैं। तो ये हेल्दी इंग्रेडिएंट्स है सभी। तो इसको अब हम मिक्स करके हमारा जो है बैटर बनाएंगे। तो जैसे देखिए आप जो सिवैयाँ हैं जैसे आती हैं वैसे ही हमने यूज़ किए हैं। ये ज़रूर मैं आपको बार बार रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि इसको उबालेगा मत, जैसे हैं वैसे यूज़ करें तो। लेकिन जब आप इसको खाएंगे जो टेस्टी और ज़बरदस्त बनेंगे ये, तो आप उसको हमेशा बनाकर खाएंगे। तो ये ज़रूर ध्यान में रखिएगा।
तो हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और थोड़ा सा पानी यूज़ करेंगे। इसमें किसी तरह का आटा, मैदा या कुछ भी नहीं है, सिर्फ इसी के चीज़ के पकौड़े हैं ये, यानी कि भजिया जो बोलते हैं। तो इसको ज़रूर बनाइएगा। इसको हम मिक्स करते जाएंगे, पहले अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा हम पानी यूज़ करेंगे, क्योंकि इसमें टमाटर है तो टमाटर का भी थोड़ा पानी होता है, तो थोड़ा सा हम पानी यूज़ करेंगे इसमें। तो इस तरीके से हम इसको मिक्स करते जाएंगे और जैसे हम इसको मिक्स करते जाएंगे तभी वो हाथ में बनने लायक हो जाएंगे, ताकि हम इसके पकौड़े बना सकें। तो ये ज़रूर ध्यान में रखिएगा। और यहाँ पे हम इसको आगे पानी यूज़ करेंगे। तकरीबन हमको पाँच टेबल स्पून पानी लगाए, मतलब पचास एम एल पानी लगाए इसमें टोटल। तो उसको हम थोड़ा ऐड करके छिड़क कर उसको अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और ये हम तलना शुरू कर देंगे। तो आज हम बना रहे हैं सिवैया के पकौड़े। तो ये है सैया के पकौड़े जो हमने सिवैया से बनाए हैं। तो सिवैया और सैया, तो इसको ज़रूर बनाइएगा, आपको मज़ेदार लगेंगे। ये आज ही बना सकते हैं आप, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी है। और जो क्रिस्पीनेस आता है सिवैया की वजह से, तो वो तो इसका हाईलाइट है इस रेसिपी का। तो ये देखिए हमारे पकौड़े बनना शुरू हो चुके हैं। अब हम तेल को अच्छी तरीके से गर्म करेंगे दूसरी तरफ कढ़ाई में। यहाँ पे देखिए किस तरीके से ये अच्छी तरह हाथ में बंद रहे। तेल को अच्छी तरीके से गर्म होने के बाद ही हमने उसमें पकौड़े ऐड किए हैं। और आप सभी पकौड़ों को एक साथ बना कर रखिएगा और एक साथ ही कढ़ाई में ऐड करिए। और उसके ऐड करने के तीस सेकंड बाद आपको पहली बार फ्लिप करना है। और जैसे भी, जैसे ही आप पहली बार फ्लिप करेंगी तभी आपको फ्लेम को मीडियम फ्लेम पे रख के इनको फ्राई करना है। तो उसके बाद हर तीस सेकंड में आपको फ्लिप करते रहना है और टोटली पाँच से सात मिनट आपको इसको फ्राई करना है। दोस्तों यहाँ पे ज़रूरी बात यह है, आप पूरी आंच पे यानी कि फुल फ्लेम पे मत रखिएगा, नहीं तो सिर्फ वो ऊपर से पक जाएंगे और अंदर कच्चे रहते हैं। तो ये सबसे बेस्ट प्रोसेस यही होता है कि आप इसको मीडियम फ्लेम पर रखकर ही थोड़ा ज़्यादा देर तक उसको तलते रहते हैं। तो पाँच से सात मिनट में ये कम्प्लीटली तैयार हो जाएंगे। इसका कलर भी देखिए कैसे बढ़िया आ चुका है। ये तैयार हो चुके हैं बिल्कुल ही। अब हम इसको गर्मा गर्म परोसेंगे। दोस्तों वैसे तो इसको, इसके लिए चटनी की ज़रूरत नहीं है, कोई भी चटनी या सॉस की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इसमें जो हमने इंग्रेडिएंट्स ऐड करे हैं वो बिल्कुल ही काफ़ी है उसके लिए। लेकिन अगर आप चाहें तो फिर भी इसके साथ कोई भी चटनी या सॉस यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों आप हमें ज़रूर बताइएगा, अगर आपको पसंद आए तो लाइक और शेयर करें अपने फैमिली फ्रेंड के साथ। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।